टीम इंडिया के पूर्व कैप्टन महेंदर सिंग धोनी भले ही सोशल मीडिया पर अक्टिव ना रहते हूं लेकिन उनकी पत्नी साक्षी धोनी सारी अपडेट्स फैंस को देती रहती हैं कि धोनी की जिंदिगी में क्या चल रहा है और क्या नहीं ताजा अपडेट धोनी की जिंदिगी से जुड़ी आई है और वो ये कि अंतराष्टे क्रिकेट को अलविदा कहे नौ महीने से ज्यादा का वक्ग धोनी को हो गया है और इस वक्ग वो पूरी तरीके से अपनी फैमली को टाइम दे रही है सोशल मीडिया पर उनके इंजॉयमेंट की तस्वीरे विडियोस सामने आती रहती है फिलाल धोनी अपने परिवार के साथ छुटिया बिताने के लिए हिमाचल प्रदेश के शिमला पहुंचे है रिपोर्ट्स की माने तो धोनी लगभग 12 लोगों के साथ शिमला पहुंचे है चेनने सूपर किंग्स के कप्तान आखरी बार एक एड की शूटिंग के लिए अगस्त 2018 में शिमला पहुंचे थे उस दोरान भी कई तस्वीरे सामने आई थी 2018 में शिमला में एक बैंक के लिए धोनी ने एक एड शूट किया था इस दोरान धोनी ने शिमला की सडकों पर बाइक राइडिंग की थी धुनी का ये दौरा इस बार का पर्सनल बताय जा रहा है कहा जा रहा है कि वो अपने परिवार और खास दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंट करेंगे वो किसी काम के सिलसले में वहां नहीं गए है वैसे आपको बता दे MS धोनी क्रिकेट के मैदान पर सेप्टेंबर में दिखाई देंगे IPL 14 के दूसरे हिस्से में CSK करने तरतफ करेंगे कई टीमों में कोरोना के मामले सामने आने के बाद IPL 14 को रद कर दिया गया था लेकिन एक बार फिर से सितंबर अक्टूबर में दूसरे स्थान पर है साथ मैचों में से पांच में उसने जीत दर्च की है बहराल धोनी का एक और वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था जिसमें वो अपने घोडे चेतक के साथ इंजोई करते हुए नजर आ रहे थे धोनी अपने घोडे को मसाज दे रहे थे इसका वीडियो साक्षी धोनी ने अपने इंस्टाग्राम पर साजा किया था साक्षी धोनी ही वो जरिया है जिसके जरिये फैंस थाला की ये जो तमाम चीज़े हैं उनकी लाइफ से जुड़ी अपडेट्स देखते रहते हैं जानते रहते हैं और समझते रहते हैं या ये कहलीजिए कि उनसे जुड़े रहते हैं और इसलिए साक्षी धोनी को भी हज़ारों की तादात में लोग फॉलो करते हैं कि धोनी की अपडेट मिल सके खेर वो वीडियो भी आपको दिखाएंगे जिसमें महिंदर सिंग धोनी अपने घोडे चेतक की मसाज करते हुए नजर आये थे और साथी साथी तस्वीरे भी देखिए जब धोनी शिमला पहुंचे है इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट कर कामेंट कर दोडे के एम है झाल झाल